Hello guys, welcome back to my channel Debasish Borah. और आज हम लोग देखेंगे SID का APPOINTMENT DATE किस तरह RESCHEDULE किया जा सकता है। लेकिन RESCHEDULE करने से पहले हमें SID apply करना पड़ेगा और उसका एक वैलिड APPOINTMENT DATE भी होना पड़ेगा। तो चलिए अभी स्क्रीन में डायरेक्ट चलते हैं और फिर वहाँ पे देखते हैं किस तरह हम लोग डेट को RESCHEDULE कर सकते हैं। So welcome guys to my channel Debasish Borah. और यहाँ पे अभी दिखाएंगे कि हम लोग फायरफॉक्स ब्राउज़र में जाके किस तरह घर बैठे ही मोबाइल में, मोबाइल से ही हम लोग अपना डेट को चेंज कर सकते हैं। आपको ब्राउज़र में आने के बाद फिर B D I, B D S I D का वेबसाइट खोलना होगा। इसका लिंक सीफेयरर आइडेंटिटी डॉक्यूमेंट्स का वेबसाइट का लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। फिर यहाँ पे हमें अपना इंडोस नंबर, इंडोस के साथ वन ऐड करके अपना पासवर्ड नंबर और फिर अपना कैप्चा एंटर करने के बाद लॉगिन करना होता है। अगर आप लोगों ने मेरा पहला वीडियो देखा होगा, जो लास्ट वाला वीडियो जहाँ पे मैंने बताया था कि ऑनलाइन मोबाइल से ही हम लोग कैसे SID को अप्लाई कर सकते हैं, तो उस वीडियो को देखने के बाद आपको पता चलेगा। फिर नेक्स्ट पेज में कुछ इस तरह ऑप्शन मिलेगा लेफ्ट साइड में, मैं आपको जूम करके दिखाता हूँ। फिर वहाँ पे जाके हमें CANCEL APPOINTMENT में क्लिक करना पड़ेगा। जो हमने पहला APPOINTMENT लिया था उस APPOINTMENT को हम लोग को कैंसिल करना होगा। फिर हमें एक यहाँ पे नोट दिखाई देगा जो क्लियरली लिखा है कि हम लोग तीन बार ये APPOINTMENT को कैंसिल कर सकते हैं। सो, ये मेरा दूसरी बार है। उसके बाद मैं मुझे और एक बार chance मिलेगा। उसके बाद जब तीन थ्री टाइम्स हो जाएगा फिर देखिए are you, are you sure करके एक आएगा नोट्स, फिर आपको ओके करना है। तीन बार के बाद हमें फिर दोबारा SID को अप्लाई करना पड़ेगा तीन सौ रुपये दे के ऑनलाइन। फिर कुछ इस तरह से आप ऊपर देख सकते हो, your appointment has been cancelled. Cancel करने के बाद हमें फिर दोबारा नेक्स्ट अपना APPOINTMENT लेना पड़ेगा। उसके लिए फिर हमें शेड्यूल APPOINTMENT में क्लिक करना होगा। शेड्यूल APPOINTMENT में क्लिक करने के बाद तीन ऑप्शन दिखाई देगा, वहाँ से हमें FRESH APPOINTMENT को क्लिक करना पड़ेगा और फिर हमें अपना जो नज़दीक सेंटर गिरता है वो हमें क्लिक करना होगा। मुझे चाहिए था थोड़ा लेट में, तो मैं एकदम जो लेट डेट्स जो अवेलेबल है मैं उसको ही सेलेक्ट करूँगा। सो मैं एकदम नीचे आता हूँ और देखता हूँ मेरे लिए कौन सा डेट पॉसिबल है। यहाँ पे मैंने सेलेक्ट किया है जून महीने का ग्यारह तारीख। आप अपने हिसाब से कुछ भी डेट सेलेक्ट कर सकते हो और फिर सबमिट में क्लिक करना है और इस तरह हमारा पुराना जो APPOINTMENT है वो कैंसिल हो जाएगा और नया APPOINTMENT हमें तुरंत मिल जाएगा। आप इसका एक एक्नॉलेजमेंट प्रिंट आउट करके निकाल के रख सकते हो। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद, शुक्रिया, जय हिंद।